नमस्कार। आज भैया बातों के सिलसिले में दो बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं जिन पर कि मैं बातें करने वाला हूं। मतलब जस्ट बातें जो हो रही हैं अभी मेरे साथ, वो मुझे आप लोग से शेयर करनी थी। शुरुआत में एक बात बताऊंगा और फिर वीडियो के एंड में दूसरी बात पर चर्चा करेंगे। तो शुरुआत में आप लोग को एक बात बताता हूँ, एक इंसिडेंट है छोटा सा। क्या हुआ कि मैं किसी काम से बाहर था, तो वहाँ पर मैं भैया चाय पीने के लिए बाहर निकला। तो अब कोई सज्जन व्यक्ति थे जिन्होंने मेरे को वहाँ पर देखा और उन्होंने मुझसे पूछा कि आप वही हैं जो hometheater वगैरह के ऊपर वीडियोस बनाते हैं? तो मैंने कहा कि जी हाँ, मैं वही हूँ। तो उन्होंने कहा कि अरे सर, मुझे आपसे कुछ जानकारी चाहिए थी, और उन्होंने मुझसे वहाँ पे काफ़ी सारी बातें की। तो बस मुझे ये कहना था कि मुझे बड़ा अच्छा लगा ये जो इंसिडेंट मेरे साथ हुआ, क्योंकि ऐसा बहुत कम होता है कि कोई इत, इतना जल्दी आपको पहचान ले और आपसे बहुत सारी चीज़ों के बारे में इस तरीके से जानकारी वो मुझसे ले रहे थे। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था उनको बताते हुए। शायद उनके पास भी थोड़ा कम टाइम था और मेरे पास भी थोड़ा कम टाइम था, तो बहुत ज़्यादा डिटेल में बातें हो नहीं पाई। और उनको बेसिकली उनको hometheater इंस्टॉलेशन के लिए कुछ जानकारी चाहिए थी, अपने घर में वो इंस्टॉल करना चाह रहे थे। लास्ट क्वेश्चन जो उन्होंने पूछा था वो क्वेश्चन पर थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा। उन्होंने ये कहा था कि क्या वो एक रूम में, उनका जो रूम था, तो उन्होंने ये पूछा था कि दो subwoofer लगाएं कि एक subwoofer लगाएं। तो मैंने कहा था कि देखिए, दो subwoofer हमेशा बेहतर ही होते हैं, क्योंकि हम लोगों को इंडिया में बेसिकली बेस का बड़ा क्रेज रहता है कि जब तक फील ना हो धक्का हमारे शरीर पर कि बूम, तो तब तक बेस का कुछ मायने नहीं है। <laughs> तो उस स्थिति में जब हम मूवीज़ वगैरह देखते हैं तो वहाँ पर जो इमोशंस क्रिएट होते हैं, अगर उसमें बेस जो एकदम ऐसा फील दे, एकदम चेस्ट पे आके लगे, वो मज़ा आ जाए एकदम वैसा। तो वो subwoofer में क्या है कि आप दो subwoofer जब लगाओगे, सपोज मान लीजिए एक लेफ्ट में लगाया एक राइट में लगाया, दो subwoofer हमने लगाए, तो क्या होता है कि दोनों से ऐड हो जाती हैं फ्रीक्वेंसीज। ऐड होने से मतलब वॉल्यूम नहीं बढ़ जाता है, फ्रीक्वेंसीज ऐड हो रही है। मान लीजिए अगर कोई थर्टी हर्ट्ज की जो फ्रीक्वेंसी है वो एक subwoofer अगर हमने लगाया होता तो वो ऐसी सुनाई देती, ठीक है। अभी दो लगा दिए तो कैसी सुनाई देगी, मतलब उसका जो, मतलब मैं मुंह से उतना <laughs> निकाल नहीं सकता थर्टी हर्ट्ज की वो जो फ्रीक्वेंसी रहेगी, बट हाँ, तो जो दो के साथ जब वो फ्रीक्वेंसी निकलेगी तो क्या होगा, थर्टी इधर से और थर्टी इधर से, तो उनको वो उसका जो फील है वाइब्रेशन का वो एकदम ज़बरदस्त, बूम, एकदम बढ़िया वाला। <laughs> जो subwoofer जब भी दो लगाओगे मज़ा आ जाएगा, पक्की गारंटी है मेरी। ये आप एक्सपेरिमेंट करके देख लो, मैंने कई वीडियोस में बताया है कि घर पे अगर कोई पुरानी किसी soundbar का subwoofer पड़ा हो या टू पॉइंट वन वाला कोई हमने कभी कुछ खरीदा उसका subwoofer पड़ा हो या कैसा भी, और आप एक नया लेके आते हो तो वो दो छोटा पुराना जो भी है वो भी जो बड़े subwoofer के साथ भी अगर आप लगाओगे तो भी वहाँ पर आपको फ़र्क सुनाई देगा और वो पक्का आपको पसंद आने वाला है अगर आप बेस लवर हो। और वो भी कौन सा बेस लवर, जो फील करते हैं, कान के अंदर लगाने वाला बेस नहीं भैया। उस पर एक वीडियो बना रहा हूँ, बहुत जल्दी वो भी वीडियो आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है Earbuds, Earphones से जुड़े वाले लोग जो भी हैं उन लोगों के लिए। फिलहाल सिर्फ इस वीडियो इस वीडियो में इतने बोलूँगा, दिन में एक घंटे से ज़्यादा यूज़ मत करना किसी भी हालत में। वो डिटेल्ड वीडियो में मैं उसके ऊपर जब डिस्कशन करूंगा तो वहाँ सब चीज़ें बता दूंगा। बस फिलहाल आप ये मोटा मोटा मान के चलो कि दिन में एक घंटे से ज़्यादा आप उसका उपयोग ना करें, ईयरफोन हो चाहे ईयरबड हो या जो भी आपके पास है, वो बाद में बात करेंगे। तो बेस के बारे में मैंने subwoofer के बारे में बता दिया। अब यहाँ पर इसी बात जो चल रही थी मेरी कि यहाँ पर कि जैसे उनसे मुलाकात हुई, सेम उसी दिन <laughs> हम जो है हमारी मेट्रो ट्रेन चलती है हमारे शहर में, उस मेट्रो ट्रेन में हम आ रहे थे। तो भैया हम अपना फ़ोन मेट्रो में खाली बैठे रहते हैं तो कुछ काम वाम नहीं होता, तो अपने फ़ोन पे हम कुछ लिखते रहते हैं। जैसे आप लोग के लिए वीडियोस बनाने होते हैं तो उसमें हम कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं। तो हम अपना मस्त मगन थे लिखने में, एकदम ट ट ट ट लिखे जा रहे हैं लिखे जा रहे हैं। ऐसे सोचने के लिए हमने आँख उठाई तो देखा सामने एक लड़का और एक लड़की बैठे हुए हैं। अब वो भैया बैठे तो ठीक थे, लेकिन उनके हाथ में फ़ोन इस तरीके से था, ऐसे। तो वो जो मतलब काफ़ी कम उम्र के मेरे ख्याल से होंगे, सत्रह साल के आसपास, सत्रह अठारह या सोलह मे बी। तो वो लड़का लड़की दोनों जो है वो फ़ोन को ऐसे लेकर के, अब उस पर वो क्या कर रहे थे मेरे को उससे कुछ लेना देना नहीं था, लेकिन क्या हुआ कि मुझे उनके पीछे जो मिरर था, मतलब ग्लास था, रात का टाइम था तो बाहर अंधेरा था और अंदर रोशनी थी, तो उससे क्या होता है कि हमारा जो रिफ्लेक्शन होता है वो वो डार्कर पोर्शन पे साफ दिखाई देता है। तो उनके फ़ोन में वो क्या कर रहे थे वो <laughs> पीछे मिरर में दिखाई दे रहा, मिरर तो नहीं था, कांच था, लेकिन वो मिरर की तरह काम करता है ऐसी इस, इस एनवायरनमेंट में। तो वहाँ पर मुझे मेरी ही दिख रही थी कि भाई ये तो मेरी फ़ोटो ले रहे हैं। <laughs> तो मुझे थोड़ा अजीब तो लगा कि भाई बिना पूछे किसी से फ़ोटो क्यों ले रहे हैं, वो मुझे समझ में नहीं आया। वो प्रिटेंड वो ऐसा कर रहे थे कि जैसे वो सेल्फी ले रहे हो। तो वो देखिए, मेरा सिर्फ कहने का ये मतलब है कि अगर आप मुझे पहचान गए हो तो जैसे उन भाई साहब ने बात की सुबह, मुझे कितना अच्छा लगा, बट यहाँ आप बिना पूछे मेरी तस्वीर ले रहे हो, वो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि उससे एक फील आता है कि भाई आखिर क्यों मेरी तस्वीर ले रहे थे सामने से कोई। बहुत सारे सवाल मन में उठ जाते हैं कि भैया कहीं कोई स्पाई तो नहीं कर रहा है, कहीं कोई नज़र तो नहीं रख रहा है, या कुछ भी, मतलब ऐसे अजीब से, मतलब ये ख्याल मेरे मन में नहीं आया, एक सिर्फ गेस बता रहा हूँ कि ऐसा किसी और के साथ हो सकता है जो अनजान व्यक्ति। अब मेरे को पता है कि भाई मैं अपना ऐसा चैनल रन कर रहा हूँ, मुझे लोग बहुत जानते हैं, तो हो सकता है किसी को अपने दोस्तों में दिखाना हो, देखो मैंने इन्हें ट्रेन में देखा, या जो भी उसके मन में चल रहा हो वो बच्चे के, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे को। बट मेरा कहने का मतलब ये है कि ये इंसिडेंट हुआ तो हो सकता है कि कभी आपके साथ भी लाइफ में ऐसा हो तो आप लोग अगर किसी की फ़ोटो ले रहे हो तो उससे परमिशन ले लो कि भाई सर हम आपको जानते हैं, या बहन जी हम आपको जानते हैं, भाई हम आपको जानते हैं, हमने आपको वहाँ देखा यहाँ देखा, हम आपकी फ़ोटो लेना चाहते हैं, हमारे साथ फ़ोटो ले लो, आ जाओ सेल्फी ले लो, क्या दिक्कत है उसमें भाई, दिखाना कि हम मिल के आए थे भाई से, <laughs> तो उसमें कोई दिक्कत थोड़ी होती है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बिना परमिशन किसी की फ़ोटो नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि देखो जब तक सामने वाले को पता नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे कि मुझे पता चल गया, मुझे थोड़ा अजीब लगा कि भाई पूछ के ले लेते तो साथ में सेल्फी ही दे देता मैं। खैर बहरहाल अभी हम यहाँ बात करते हैं, मैंने फ़ोन पर आ, लोगों के क्वेश्चंस मार्क करके रखे हुए हैं जिन पर कि मैं आज बात करने वाला हूँ। अब यहाँ पर मुझसे अर्पित 0198 करके कोई है, इन्होंने मुझसे पूछा है जब कोई स्पीकर लेते हैं उसमें तो बड़ा बड़ा लिखा होता है 50 watts या 80 watts, वो उस स्पीकर की मिनिमम पावर होती है या मैक्सिमम या RMS. बड़ा कंफ्यूजन है इस बारे में लोगों को अभी भी। आ, मैं कोशिश करता हूं इस चीज़ को समझाने की बहुत ही आसान शब्दों में कि जब हम कोई स्पीकर खरीदने जाते हैं, चाहे वो स्पीकर ड्राइवर हो या बना बनाया स्पीकर हो, तो वहां क्या होता है, कई जगह पे लिखा होता है watts is equal to 50 watt या 100 वाट या जो भी, तो उसका मतलब वहां पर जनरली RMS से ही होता है। जब आती है बात कि कहीं आप देखो किसी स्पीकर में लिखा है कि 500 वाट या 400 वाट, तब वहां सवाल उत्पन्न होता है कि भैया छोटा स्पीकर मान लीजिए अगर है, सपोज आपका जो है कि 10 इंच का स्पीकर है, तो वहां पर लिखा है कि भैया 500 वाट, तो वहां क्वेश्चनेबल हो सकता है कि भैया 500 वाट RMS कि 500 वाट इसकी मैक्सिमम पावर, जो पीक पावर होती है वो, तो पीक पावर RMS पावर ये डिपेंड करती है। तो वो वहां पर उसके अगर नहीं दिया हुआ है लिखा हुआ, तो 500 वाट अगर लिखा है तो ये हो सकता है कि उसकी पीक पावर हो। और हाँ, मैंने खुद भी कई सारी जो हमारी शॉपिंग ऐप्स हैं उन पर देखा है कि वहाँ पर स्पीकर्स जो बिक रहे होते हैं वहाँ पे सिर्फ वॉटेज लिखा होता है, जैसे कि 100 वाट, 150 वाट, तो वहाँ पर ये पता नहीं चल पाता है। तो वहाँ पर हमें ये मान के चलना चाहिए कि वो RMS watts के बारे में ही बात कर रहे हैं। और बेहतर ये होगा कि आप उनसे वहाँ पर, जैसे कि अगर मैं अमेजन की बात करूँ तो वहाँ पे क्वेश्चन पूछने का ऑप्शन होता है कि उस प्रोडक्ट का क्वेश्चन आप वहाँ पे पूछ सकते हो जाकर के, तो सेलर को मेंशन कर दो, seller please tell me, seller मुझे ये बताओ कि मुझे ये प्रॉब्लम है, ये दिक्कत है आपके प्रोडक्ट में। तो वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में जानकारी जो बेच रहा है या जो मैन्युफैक्चर कर रहा है वो ही दे सकता है। ऐसे अंदाजे से बताना ठीक नहीं होगा। जनरली RMS S में ही जो पावर होती है वो लिखी जाती है हर जगह पे। देखो कॉइल जो होती है ना, स्पीकर जो ड्राइवर होता है उसके अंदर जो कॉइल होती है, उस कॉइल के साइज के हिसाब से जो होता है वो रेटिंग, वॉट की रेटिंग जो वॉटेज होता है वो निर्भर करता है उसके ऊपर। मैंने एक पीछे वीडियो बनाया था जहां पर स्पीकर के बारे में पूरी डिटेल बताई थी कि स्पीकर के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, उसमें स्पाइडर से लेकर के ऊपर जो रबर सराउंड लगती है, कोन, बास्केट, सब चीज़ों के बारे में डिटेल्ड जानकारी आप वो वीडियो देख लेना और वहाँ पर आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी। इस तरीके के छोटे मोटे जो भी आपके मन में सवाल होंगे उनके जवाब आपको वहाँ पर और भी मिल जाएंगे। तो ये बात हो गई। अब हम चलते हैं इसके बाद वाले क्वेश्चन पे। अब यहाँ पर एक और प्रश्न किसी ने मुझसे पूछा है जो कि है user dash P X four F W, पता नहीं क्या क्या लिखा हुआ है। तो ये जानना चाहते हैं, hello sir, three way speaker box की वायरिंग विदाउट क्रॉस ओवर कैसे होगी, प्लीज़ इस पर भी वीडियो बनाएं। तो देखिए, इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने का मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत है। वैसे तो 3 way speaker हो या 2 way speaker आप बनाने की जो भी कोशिश कर रहे हैं, उसमें मैं तो पहले तो यही कहूँगा कि DIY को आप अवॉइड करें। और ये मैंने पीछे एक वीडियो इसके ऊपर भी बनाया था कि DIY लूँ या ब्रांडेड लूँ के ऊपर बड़ा एक क्वेश्चन मार्क रहता है हम लोगों के मन में, तो वो वीडियो का <laughs> लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप उस वीडियो को देख लेना। बहरहाल अगर आप करना ही चाहते हैं और आपका ये प्रश्न है तो मैं इसका उत्तर दे देता हूँ कि देखिए, क्रॉसओवर जो होता है वो क्यों बनाया जाता है। क्रॉसओवर इसलिए बनाया जाता है कि मान लीजिए 3 वे की आप बात कर रहे हैं तो वहाँ पर होगा आपका एक वूफर, एक होगी मिड रेंज और एक होगा आपका ट्वीटर। मिड रेंज में आपकी मिड फ्रीक्वेंसीज निकलेंगी और ट्वीटर में आपकी हाई फ्रीक्वेंसीज निकलेंगी। तो यहाँ क्या होता है कि हम फ्रीक्वेंसीज को बांटते हैं, तो बांटने के लिए हम क्रॉसओवर बनाते हैं। तो क्रॉसओवर में जो होता क्या है कि जैसे कि सारी फ्रीक्वेंसीज आ रही हैं, धम धम भी आ रही है, टक टक भी आ रही है और चिक चिक भी आ रही है। कहाँ से आ रही है? वायर से आ रही है स्पीकर तक। तो अब स्पीकर तो हमारे आगे तीन लगे, वायर एक ही आ रही है, तो हमको वहां पर उसको डिवाइड करना होता है, बांट देना होता है। तो क्रॉसओवर इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि जो बेस वाली फ्रीक्वेंसीज है, जहां पे जो धमधम की आवाज़ है वो वूफर में जाए, फिर जो मिड्स वोकल वाली जो फ्रीक्वेंसीज हैं वो हमारे बीच वाले स्पीकर में जाए, जो कि हमारा होगा मिड रेंज। फिर तीसरा जो उसमें विभाजन किया जाएगा वो होगा हमारी हाई फ्रीक्वेंसीज के लिए, जहां पे हमारी चिक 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 वाली फ्रीक्वेंसीज आएंगी। तो वो क्रॉसओवर डिजाइन करने का एक पूरा प्रोसीजर होता है, उसको डिज़ाइन करने के लिए बहुत सॉफ्टवेयर्स भी आते हैं। क्रॉसओवर बन जाने के बाद हम स्पीकर पर सारी फ्रीक्वेंसीज को भेजते हैं, चेक करते हैं माइक्रोफोन लगा करके एक और सॉफ्टवेयर से कि भैया सारी फ्रीक्वेंसीज बराबर आ रही हैं, कोई ज़्यादा तो नहीं आ रही या कोई कम तो नहीं रह गई। तो अगर वो वैसा रह जाता है तो फिर हम वापस इस क्रॉसओवर में मॉडिफिकेशन करते हैं, उसके जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको चेंज करते हैं, नए कंपोनेंट्स डालते हैं, जिससे एकदम बैलेंस्ड साउंड हमारे पूरे स्पीकर यूनिट से हमें सुनाई दे सके। तो अब वो आप अगर नहीं करोगे, यानी कि क्रॉसओवर अगर आप नहीं बनाओगे इस तरीके से एकदम डिटेल में जाकर के जैसे मैंने बताया, तो वहाँ क्या होगा कि मैं आपको अभी सोल्यूशन तो दे दूंगा कि आप क्या करो, बट वहाँ पर आपको क्या दिक्कत आएगी कि अगर हम बात करें कि हमने प्री एम्पलीफिकेशन स्टेज में जो एम्पलीफायर से पहले प्री एम्पलीफायर लगाते हैं जहाँ बेस ट्रेबल वगैरह रहता है, अगर वो सब नहीं लगाया हुआ है और सिर्फ जो भी फ्रीक्वेंसीज हमारी आ रही हैं हमारे फ़ोन से अगर आपने लगाया हो या जैसे भी आपने कनेक्ट किया और सीधा एम्पलीफायर में डाल दें, जैसे कि मैं हमेशा अपने वीडियोस में करता हूँ, मैं बेस ट्रेबल वगैरह यूज़ नहीं करता। उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो है कि मैं बेस ट्रेबल और मिड वगैरह नॉब्स वाली चीज़ें क्यों नहीं यूज़ करता। वो प्री एम्पलीफायर के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था पीछे, उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो भी आप देख लीजिएगा। और बेस ट्रेबल होता क्या है वो भी एक वीडियो है, वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आप देख लीजिएगा। भैया बातें कर रहे हैं तो फिर बातों में बातें तो निकल ही आती हैं, यहाँ से वहाँ हम घूम ही जाते हैं, लेकिन वापस आ जाते हैं मुद्दे पे। अगर हमारा प्री एम्पलीफायर में बेस ट्रेबल नहीं लगा है तो हमने वहाँ से जो फ्रीक्वेंसीज भेजी वो पूरी की पूरी फ्लैट फ्रीक्वेंसीज निकलेंगी, वहाँ पर हम उन्हें मॉडिफाई नहीं कर रहे हैं, यानी कि हम बेस को बढ़ा नहीं रहे हैं, हम बेस को घटा नहीं रहे हैं, हम ट्रेबल को बढ़ा नहीं रहे हैं, हम ट्रेबल को घटा नहीं रहे हैं। तो वहाँ से एकदम जैसी साउंड आनी चाहिए बिल्कुल वैसी साउंड जो हमारे म्यूज़िक डायरेक्टर ने गाने को डिज़ाइन किया होगा, बिल्कुल सेम वैसा का वैसा हमें सुनने के लिए हमारे तार से हमारे स्पीकर के अंदर तक पहुंच गया। अब यहाँ पर हम क्रॉसओवर नहीं लगा रहे उस तरीके से जिस तरीके से मैंने बताया, तो क्या होगा कि वो सारी की सारी फ्रीक्वेंसीज जो हैं सारी की सारी ट्वीटर में चली जाएंगी। अगर हमने कोई क्रॉसओवर नहीं लगाया है, अगर हमने कोई भी कैपेसिटर यूज़ नहीं किया है बीच में, तो क्या होगा, जब हम तार से जोड़ देंगे ती, तीनों स्पीकर्स को पैरेलली या सीरीज़ में जैसे भी, उसके ऊपर भी वीडियो है कि पैरेलल और सीरीज़ में वायरिंग कैसे करते हैं। <laughs> या वीडियोस तो मैंने सब बना रखे हैं, आप लोग अगर उन्हें देखेंगे तो उससे आपको बहुत नॉलेज मिलेगी और आपको आइडिया लग जाएगा कि ये सब बातें जो मैं कर रहा हूँ वो समझनी और ज़्यादा आसान हो जाएंगी। फिर से वापस मैं मुद्दे पे आता हूँ, फिर भटक गया था। <laughs> मुझे खुद ही हंसी आती है कभी कभी कि मैं बीच में जो है रास्ता बदल लेता हूँ, फिर वापस अपने रास्ते पे आ जाता हूँ। मगर कभी लगता है कि ये बताना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता है, तो अगर वो उन वीडियोस को देख लेंगे तो उन्हें आसानी हो जाएगी। वापस से समझाने की कोशिश करता हूँ कि जब हमने बेस ट्रेबल वगैरह यूज़ नहीं किया तो सारी की सारी फ्रीक्वेंसीज हमारी वायर तक, जो हमारे स्पीकर में लगा है वो वायर से स्पीकर तक पहुँच गई हैं। अब स्पीकर के अंदर अगर हमने कोई भी कैपेसिटर या फिर कोई भी क्रॉसओवर नहीं लगाया तो क्या होगा, जो ट्वीटर है हमारा उसमें हाई फ्रीक्वेंसीज़ के अलावा लो फ्रीक्वेंसीज़ भी जानी शुरू हो जाएंगी, तो वहाँ पर हमारा ट्वीटर ख़राब हो सकता है, क्योंकि ट्वीटर जो डिज़ाइन किया जाता है वो इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है कि वहाँ पर लो फ्रीक्वेंसीज अगर हम भेजेंगे तो वो उन्हें झेल नहीं पाएगा, उन्हें संभाल नहीं पाएगा और वो ख़राब हो जाएगा। तो ट्वीटर में तो डेफिनेटली हमको एक कैपेसिटर लगाना कंपलसरी होता ही होता है। अब यहाँ बात आती है कि कौन सा कैपेसिटर, तो मैंने एक पीछे वीडियो हाई, मैं इतने वीडियो बना चुका हूँ कि हर बात में मैं वीडियो का ही एक रेफरेंस देता हूँ, मगर वो ज़रूरी है। तो वो वीडियो में आप देखो तो उसमें पूरा चार्ट दिया है मैंने, किस फ्रीक्वेंसी को कहाँ कट करोगे तो कौन सी फ्रीक्वेंसीज आपको आपके ट्विटर से मिलेंगी, आपकी मिड रेंज से आपको मिलेंगी, आपके वूफर से आपको मिलेंगी, वहाँ से आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। वहाँ पर एक कैपेसिटर हमने लगा दिया ट्विटर के लिए। मोटा मोटा मैं बोलता हूँ कि 3.5 जो म्यू एफ का एक आता है हमारा, उसका हमने वो लगा दिया कैपेसिटर, और 100 वोल्ट या 200 वोल्ट या जो भी जितना मैक्सिमम लगाओ उतना अच्छा रहता है। और 50 वोल्ट अवॉइड करना, 100 वोल्ट एटलीस्ट 100 वोल्ट तो हो ही हो। अब उसको हमने दे दिया तो वहाँ हमारी वाली चली गई। फिर अब मिड रेंज के लिए कौन सा लगाएं, तो मान के चलते हैं कि 45 म्यू एफ करके एक आता है कैपेसिटर, वो हमने वहाँ पे मिड रेंज के लिए लगाया। तो वहाँ क्या होगा कि लो फ्रीक्वेंसीज कट हो जाएंगी, एक सर्टेन पॉइंट से लो फ्रीक्वेंसीज धम धम की होती है वो कट हो जाएंगी। सिर्फ वो फ्रीक्वेंसीज जो जिनमें कि वोकल भी होगा, टक टकाटक भी होगा और उनमें भी होगी, वो हमारे मिड वूफर जो हमारा मिड रेंज हम लगाएंगे उसमें जानी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि हमने क्रॉस ओवर डिज़ाइन नहीं किया है, बैंड पास नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो है बाईपास हो रही है वो फ्रीक्वेंसीज। इसमें क्या होता है कि मिड वाले खास तौर पे सेक्शन में क्या होता है कि हम इस तरीके से ग्राफ को बनाते हैं, मतलब आप उल्टा सी काइंड ऑफ बनता है, जिसमें कि हाई फ्रीक्वेंसीज को भी कट किया जाता है और लो फ्रीक्वेंसीज को भी कट किया जाता है, सिर्फ मिड फ्रीक्वेंसीज को छोड़ा जाता है। तो वो क्रॉसओवर वहां डिजाइन होना जरूरी होता है। अगर वहां नहीं देंगे तो क्या होगा, ऐड हो जाएंगी हमारी फ्रीक्वेंसीज। कौन सी फ्रीक्वेंसीज? ट्रेबल वाली फ्रीक्वेंसीज, क्योंकि ऑलरेडी हमने वो ऊपर दी हुई थी ट्विटर में, फिर हमने नीचे जो आ, कट किया 45 म्यू एफ लगा करके, तो वहाँ पर मिड फ्रीक्वेंसीज तो हमें मिल रही हैं, लेकिन साथ में वो ट्विटर में जाने वाली फ्रीक्वेंसीज भी उस स्पीकर में जा रही हैं, तो वो ऐड हो गई। तो सुनते जाइएगा, ऐड हो रही हैं। फिर तीसरे में आ जाते हैं वूफर। तो अब मैंने वहाँ पर चार्ट में वो भी दिया हुआ है कि वूफर में कौन सा कैपेसिटर, तो एक कैपेसिटर हमने वूफर के लिए भी लगा दिया। तो अब यहाँ पर हमारा इस तरीके से हुआ क्या, तैयार तो हो गया हमारा, मगर वहां पर क्या हो रहा है, हमें एक बैलेंस्ड साउंड नहीं मिल रही है, यानी ऐड हो रही है फ्रीक्वेंसीज। हाई फ्रीक्वेंसीज जो हाई हायर रेंज होगी हमारी, वो काफ़ी ज़्यादा सुनाई देगी। और सपोज आपके पास प्री एम्पलीफिकेशन में बेस ट्रेबल वगैरह नहीं है, तो आप जब कोई भी गाना उस पर प्ले करोगे तो उसमें आपको हाई फ्रीक्वेंसीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा सुनाई दे सकती हैं, जिस वजह से थोड़ी ही देर बाद आपको लगेगा यार कि मज़ा नहीं आ रहा है। तो वो बैलेंस्ड होना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए क्रॉसओवर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मगर बहुत सारे लोगों को हाई फ्रीक्वेंसीज बहुत पसंद है, ट्रेबल बहुत पसंद है, तो उन लोग के लिए अच्छी बात है। तो इस सिचुएशन में कि चलो ठीक है, हमारे पर हमने क्रॉसओवर नहीं बनाया और जैसे मैंने अभी आपको बताया वैसे हमने एक स्पीकर तैयार कर लिया है, तो अब वहाँ पर फिर हम ये मान के चलें कि हमको एक बहुत ही हाई क्वालिटी का प्री एम्पलीफायर चाहिए, जहाँ पर कि बेस और ट्रेबल को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास ऑप्शन हो, जिससे कि अगर हमें हाई फ्रीक्वेंसीज बहुत ज़्यादा सुनाई दे रही हैं तो वहाँ से हम उन्हें थोड़ी कम कर लें और एक डिसेंट लेवल पे ले आएँ। लेकिन वहाँ पर तब भी साउंड बैलेंस्ड नहीं है, साउंड बैलेंस नहीं हो रही, लेकिन हम थोड़ा वहाँ पे उन्हें कंट्रोल कर सकते हैं। तो वो इस तरीके से आप फिर उसको बना सकते हो। ये टॉपिक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग था तो इसलिए मैंने इसको लिया। और अब किसी ने पूछा है कि what is R M S watt, peak watt. ये अभी मेरा एक वीडियो आगे आने वाला है बहुत जल्दी, और उसमें मैंने ये चीज़ बहुत डिटेल में कवर की है RMS के बारे में। वैसे यहाँ पर भी मोटा मोटा बता देता हूँ। तो भैया RMS का क्या होता है कि RMS को मान के चलो कि ये ऐसा एकदम बैलेंस्ड एक जगह पे कंटिन्यूअस करंट चल रहा है, that is RMS. फिर एक और होता है पीक, जिसमें कि वो जो कंटिन्यूअस के बाद जो ऊपर की जो उसकी जो मैक्सिमम जो वोल्टेज रेंज होती है वो होती है पीक। तो वो पीक रेंज होती है, तो उसको नहीं गिना जाता है। जब भी कुछ भी खरीदना होता है या उसको हमें आपस में मैच कराने के लिए कुछ देखना समझना होता है तो वहाँ हमें RMS पे ही फोकस करना चाहिए। अब उस बात पे आ जाते हैं जिस बात के बारे में मैंने कहा था बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिस पे मुझे बात <laughs> करनी है। ओ भैया वो वो टॉपिक ऐसा है, यहाँ पर ना लोगों ने एक जंग छेड़ दी है। कोई कहता है कि मेरी आवाज़ जो है अमरीश पुरी जी से मिलती है, <laughs> तो कोई कहता है कि अमीन सयानी जी से मिलती है, तो कोई रज़ा मुराद से कंपेयर करने लगता है। कुछ लोगों ने तो पहले अमिताभ बच्चन जी से भी मेरी आवाज़ को कंपेयर कर लिया था। बट बहरहाल देखिए, मैं आप लोग से यही कहूँगा कि ये सब लोगों को भी ऊपर वाले ने उनकी आवाज़ें दी हैं कि उनकी आवाज़ सुनने में बड़ी सुरीली और बड़ी अच्छी लगती है, बेस वाली आवाज़ उन लोगों की सबकी वैसी ही आवाज़ है। सिमिलर मुझे भी ऊपर वाले ने आवाज़ दी है, तो उससे किसी का मेल खाना बड़ी आम सी बात होती है कि हाँ भाई तुम्हारी आवाज़ वैसी लगती है, तुम्हारी आवाज़ वैसी लगती है। अब वो लोग फेमस हैं, पूरे दुनिया उनको जानती है, तो स्वाभाविक है कि कंपेयर करना आ ही जाता है कि अरे इनकी आवाज़ तो उस बंदे से मिलती है, इस बंदे से मिलती है। अच्छा लगता है डेफिनेटली, ये चीज़ सुन के बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ ये। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा कि अमीन सयानी जी के बारे में किसी ने बड़ी अच्छी बात इसमें लिखी है, अमरीश पुरी नहीं भाई, अमीन सयानी जैसी बातें करते हैं। ये कोई सचिन सावंत जी हैं जिन्होंने ये लिखा है। तो मैं बिल्कुल इनकी बात से सहमत हूँ, क्योंकि मैं जब छोटा था ना बचपन में, तो रेडियो वगैरह हमारे टाइम पर चला करते थे, तो वहाँ पे मुझे याद है कि हम लोग उन्हें बड़ा सुना करते थे और उनको सुन करके उन्हें कॉपी किया करते थे। <laughs> तो वो बड़ी आदत में रह गई थी और उनका जो बात करने का अंदाज़ था ना, बड़ा ही स्टाइलिश था। वो तो खैर मैंने आ, ऐसा उनको कोई कॉपी नहीं करता हूँ, बट हाँ इंस्पायर्ड ज़रूर बोलूँगा। बट वहाँ से कभी कभी मुझे ऐसा वो वाला जोन आ जाता है, जैसे रेडियो में नहीं बोलते जी हाँ लेके आ रहे हैं आपके शहर में फलाना ढिमकाना पहली बार। <laughs> तो वो मुझे बड़ा अच्छा लगता था ना, मस्ती में हम लोग बोलने लगते हैं या कुछ ऐसा साउंड को मॉडिफाई करके बोलने लगते हैं किसी से बात करते हुए, कभी बच्चे की आवाज़ बना लेते हैं, कभी फीमेल की वॉइस निकालने की कोशिश करते हैं। तो वैसे ही मैं भी जो है कभी-कभी इस तरीके की चीज़ें करने की कोशिश करता हूँ जिससे कि मूड थोड़ा चेंज हो जाए, थोड़ा बातों के बीच में थोड़ा सा बस सीरियस टॉपिक्स होते हैं ना, यही वॉट, RMS, ये करंट और पता नहीं क्या क्या ताम झाम, <laughs> तो उसके बीच में अगर थोड़ा सा मूड चेंज करने के लिए ऐसा थोड़ा सा वो डाल देता हूँ ट्विस्ट की, जिससे कि लगे कि हाँ थोड़ा सा आप लोगों को भी अच्छा लगे समझने को, थोड़ा ईजी हो, थोड़ी चेहरे पे मुस्कान आ जाए किसी के, तो और उससे ज़्यादा क्या बड़ी बात हो सकती है। किसी को आप हंसा दो, ज़िंदगी में रुलाओ मत किसी को, किसी को हंसा दो। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं लाइफ में, कभी हम लोग हंसते हैं, कभी हम लोग रोते हैं, वक्त आते रहते हैं, कुछ अच्छे वक्त होते हैं, कुछ बुरे वक्त होते हैं, सब गुजर जाता है एक ना एक दिन सब चीज़ें, आप आगे बढ़ते हो फिर लाइफ में। आज जैसे कि मैं आप लोग से बात करते करते बहुत खुश हूँ और अचानक से मुझे <laughs> माता जी की याद आ गई। बहरहाल जो भी है, अभी फ़िलहाल मैं हाँ यही कहना चाहूँगा कि भैया इसी तरीके से आप लोग मेरे से क्वेश्चंस पूछते रहिए, मैं इस तरीके के वीडियोस भी बनाता रहूँगा। मुझे ये वीडियोस में बड़ा इंटरेस्ट, बहुत अच्छा लगता है। यहाँ मैं एकदम खुल के आप लोगों से बात करता हूँ, मुझे एकदम, क्योंकि मैंने ये बनाया ही इसीलिए, ये जो बातें सीरीज़ बनाई है, हर हफ्ते में एक वीडियो डालने की कोशिश करता हूँ कि भैया इसमें मैं बातें ज़रूर करूँ, बातें करने में बड़ा मज़ा आता है बातें, क्योंकि अब देखिए कैसा है कि मैं और आप ऐसे आमने सामने बैठ करके, इसीलिए तो मैंने बोला ना स्टार्टिंग में कि जो मुझसे कोई मिले तो मैंने उनसे बातें की, उनसे बातें की तो मुझे भी अच्छा लगा और उन्हें तो अच्छा लगा ही था डेफिनेटली। तो वो आमने सामने तो हम नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन मैं एटलीस्ट आपके क्वेश्चंस को पढ़ के जो आपने मुझसे वहाँ बातें की हैं नीचे कमेंट सेक्शन में, उन्हें यहाँ पढ़ के उन्हें बोलूँ, उसमें और कुछ अपनी बातें जोड़ूँ, कुछ नई चीज़ें बताऊँ, तो वो थोड़ा सा मुझे लगता है कि आ, मेरे को पर्सनली ये बातें वाला जो सेक्शन है मेरा, जो सीरीज़ मैंने शुरू की है यहाँ पे, ये मुझे बड़ी अच्छी लगती है। ये वीडियोस बनाना मुझे बड़ा मज़ा आता है इनमें। तो क्वेश्चंस पूछते रहिए कमेंट सेक्शन में, खूब दिल खोल के जो आ रहा है लिखिए। जैसे ये आपने मेरी आवाज़ के ऊपर लिखा है वो भी लिखिए, आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा उसके बारे में लिखिए, मेरे अंदर कोई कमियां दिख रही हैं उनके बारे में लिखिए, कुछ भी। सर आपने आज शर्ट जो पहनी है हमें अच्छी नहीं लगी, सर आपने जो शर्ट पहनी है बड़ी अच्छी लगी, ये भी अगर मन में आ रहा है वो भी लिख दो। सर पीछे वॉल का कलर ब्लू ना रखो, ग्रे कर दो, पिंक कर दो, जो दिल में आता है खुल के बोलो, लिखो, बात करो, अच्छा लगता है बात करना। अब यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आ गया हो तो भैया नीचे लगे लाइक के बटन को ज़रूर दबा देना, और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, वरना ऐसे वीडियोस कहाँ देखने को मिलेंगे। <laughs> चलिए फिलहाल मैं भी आप लोग से आज्ञा लेता हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।